अखाड़ा में आज फोकस रूस और यूकरेन महायुत पर और शुरुआत इसी से करेंगे इस महायुत के बीच से आ रही एक बहुत बड़ी ख़बर यूकरेन ने रूस के ठिकानों को सीधे निशाना बनाना शुरू कर दिया है जबकि रूस ने यूकरेन पर और ज्यादा कहर बरपाना शुरू कर दिया यानि एसकलेशन आप नोट कीजिए रूस ने हमले का एक वीडियो जारी किया जिसमें यूकरेन के पांच शैनिकों को मार गिराने का दावा किया गया है इसके अलावा रूस ने एक और वीडियो जारी किया है जिसमें उसने दावा किया है कि पश्चिमी देशों ने यूकरेन को जो हतियार सोंपे हैं उसकी एक बड़ी खेप रूस ने जब्त कर ली है देखें ये टीटेल्स यूकरेन में घुसी रूस की सेना अपने रास्ते में आने वाले जैलेंस्की के हर सैनिक को सजाए मौत दे रही है रूस की फाउज यूकरेन के सैन्य ठिकानों पर मौत के गोले बरसा रही है ये वीडियो रूस की सेना ने जारी किया है जिसमें एक टैंक यूकरेन की जमीन पर आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है ये टैंक लगातार गोले दागते हुए आगे का रास्ता तै कर रहा है रूस ने दावा किया है कि उसे यूकरेन के सैनिकों के एक ट्रूप का पता चला था जो उनके टैंक की रेंज में था इसके बाद रूस ने दुश्मन के ट्रूप को निशाना बनाते हुए मौत के गोलों की बोचार कर दी रूस ने इस हमले में यूकरेन के पांच सैनिकों के मारे जाने का दावा किया है दर Apache पहले जंग के वीडियो जारी नहीं करता था जबकि यूकरेन के और से सोशल मीडिया पर युद्ध का रोजाना अपडेट दिया जाता है युद्ध के पहले दिन से जलेस्की ने ये पॉलिसी अपनाई है जिसका फाइदा उन्हें युद्ध में खोग हुआ यूकरेन के सैनिको का जोश हमेशा हाई रहा जबकि रोज 500 से 700 साथियों की मौत का दावा सुनकर रूस के सैनिको का मनुबर तूटने लगा था इसलिए अब रूस ने भी यूकरेन की सोशल मीडिया पॉलिसी अपना लिया है अब रूस की तरफ से भी हमले के वीडियो जारी कियो जा रहे हैं ताकि रूस के सैनिको का जोश कम न होने पाए रूस ने एक और वीडियो जारी किया है इस वीडियो में रूस का एक सैनिक पश्चिमी देशों से यूक्रेन को मिली हत्यारों की खेप को दिखा रहा है रूस का दावा है कि हत्यारों की ये खेप उसने यूक्रेन के सैनिकों को खदेड कर कबजे में की है पश्चिमी देशों से यूक्रेन को मिल रही हत्यारों की सप्लाई से रूस की सेना की मुश्किलें बढ़ गई है अब डिफेंस एक्सपर्ट का मानना है कि रूस की सेना यूक्रेन में फंच चुकी है अगर पुतिन अपनी सेना को वापस बुलाते हैं तो उनकी हार मानी जाएगी इसलिए पुतिन ऐसा नहीं करेंगे दूसरी तरफ पश्चिमी देशों ने यूक्रेन को हत्यारों की अंदा धुन सप्लाई जारी रखी है जिससे रूस की सेना यूक्रेन में आगे तो नहीं बढ़ पा रही उल्टे जिन इलाकों पर रूस का कब्जा है उन्हें यूक्रेन के सैनिक हत्यारों के दम पर छीनने में जुटे हैं ऐसे में रूस ने बौखला कर यूक्रेन पर कहर ढ़ाना शुरू कर दिया है यूद्ध यानि तबाही बरबादी और बारूद इस यूद्ध में रूस और यूक्रेनी नहीं दुनिया ने भी आर्थिक नुक्सान जेला है और कई देशों को इसकी मार काफी महंगी पड़ रही है पस्चमी मीडिया के आकड़ों के नजर डालें पर नजर डालें तो यूक्रेन को यूद्ध में दिसंबर तक यानि 2022 में दिसंबर तक आठ लाग करोड रुपे का नुक्सान हो चुका था वहीं रूस को 8 दिसमबर तक 8000 अरब रुपए का नुकसान हो चुका है यह अनुमान लगाया जा रहा है वैसे इस युद्ध से दुनिया के दूसरे देश भी अचुते नहीं है और युद्ध में पुरी दुनिया का अब तक पूरा अगर आप देखें डायरेक्ट और इंड देशों से मिल रून से रूस में खूब तबाई मचाई है एर बेस से लेकर सैन्य ठेकानों तक धुआँ-धुआँ कर दिया लेकिन अब रूस की सेना ने ड्रोन का तोर तैयार कर लिया है रूस की सेना ने एक जैमिंग स्टेशन तैयार किया है जो कई किलोमीटर दूर ड्रोन को टार्गेट कर भटकाएगा यह जैमर्स ड्रोन के सिगनल को कन्फ्यूज करा देते हैं और उनको वहीं किरा देते हैं अब वहीं पुतीन ने युद्ध के बीच ऐसी रणनीती बनाई है कि यूकरेन के हमले हवा में ही ठहर जाएं इसके लिए उन्होंने रूस के आसमान में हमलों को रोकने के लिए ऐसा अभेद किला तैयार किया है जिसे भेदना जैलंच की कि सेना के लिए आसान नहीं होगा असल में पुतीन के लिए बड़ी चुनोती इस वक्त यूकरेन के जवाबी हमलों से निपटना है और इसके लिए व्लादमीर पुतीन ने जो रणनीती बनाई है वो बहत चौकाने वाली है दिखाते हैं आपको ये रिपोर्ट करीब 11 महिने से जारी संखर्ष में दुनिया ने हर युद्ध से अलग एक हत्यार देखा जिसे ड्रोन कहा गया आस्मान में उर्ती इस मौत से पुतिन भी घबराए और जेलेस की भी क्योंकि दोनों के गड़ में इन ड्रोन ने घातक प्रहार किया लेकिन अब इस बारूदी मौत से बचने का रूस ने तोड निकाल लिया है रूस की स्वेना ने यूक्रेन के ड्रोन को ट्रैक करने के लिए जैमिंग स्टेशन बनाया है ये स्टेशन एक सबपचास किलोमीटर का इलाका कवर करेगा महायुद में रूस को इरान से शाहिद 136 ड्रोन की एक बड़ी खेप मिली जिसने तबाही का इतिहास कर दिया बारूदी बारिश कर दी और बस्ती की बस्ती राख में बदल दी दोनों देशों के सैनी अधिकारियों की माने तो इस जंग में रूस के 2500 तो यूक्रेन के 2800 से ज्यादा ड्रोन एक दूसरे का शिकार बने हैं एंटी ड्रोन सिस्टम के निशाने पर आकर नश्ट हो गए हैं जंग में रूस के घातक ड्रोन यूक्रेन की सुरक्षा भेद कर टारगेट से टकराए और तबाही मचा दी जिसका बदला लेने के लिए जेलेस्की ने साथी देशों से ड्रोन की बड़ी खेप मागी जो वक्त रहते मिली भी और जिसने बारूदी बवंदर उठाया भी नैटो के किलर ड्रोन से बचाएगा जैमिंग स्टेशन से 100 किलोमेटर से ज्यादा दूर उरता ड्रोन ट्रेक किया जा सकता है फ्रीक्वेंसी को सेलेक्ट करके ड्रोन को डिसलोकेट किया जा सकता है यानि जैमर के जरिये दुश्मन के ड्रोन को ट्रेक से भटका दिया जाएगा और दिशाहीं ड्रोन जमीन पर गिर जाएगा यूक्रेन ने इस युद्ध में सबसे ज़्यादा तूर्की के बारखताश ड्रोन का इस्तेमाल किया है बारखताश एक लेजर गाइड़ेट बमों से लेस छोटे प्लेन के बराबर का ड्रोन है जो निगरानी करने के साथ साथ हमला करने में सक्षम है यानि बम और मिसाइल गिरा सकता है बारखताश ड्रोन 220 किलोमेटर प्रतिघंटा की रफतार से उडान भड़ता है इस ड्रोन की रेंज 4000 किलोमेटर की है यानि इतनी दूरी तक हमला या जासूसी करने जा सकता है एक बायरखताज ट्रोन की कीमत 17 लाख पाउन तक हो सकती है इसलिए रूस और यूक्रेन दोनों छोटे और कमर्शिल मॉडल का इस्तिमाल कर रहे हैं रूस के खिलाफ युद्ध लड़ने के लिए नैटो देश लगातार यूक्रेन को नए नए हथियार दे रहे हैं प्रोन के इस दम ने यूक्रेन को रूस के खिलाफ कई मोचों पर मजबूत किया था लेकिन अब रूस की सेना ने ड्रोन का तोड़ और अपने आस्मान के लिए कवश तयार कर लिया है जो युद्ध में उसे मजबूत ही देगा